एक गाव में एक सारंगी वाला आया वो सारंगी बहुत अच्छी बजाता था राद में जब उसने सारंगी बजारा शुरू किया तब गाव के बहुचे लोई कटे हो गए सारंगी की मीथी आवाद जुनकर सब लोग कहने लगे कैसी मीथी सारंगी है कितना आनंदा रहा है कोई पाद में बेठा हुआ बोला भी लोगों की ये बाते सुन रहा था वो मंधी मंगाने लगा इन लोगों को सारंगी बहुत ही मिथी लगी पर मेरा मूँ तो मीथा हुआ ही नहीं ये सब जूद बोलते हैं थोड़ी देर बाद उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बेठने से मूँ मीथा हो जाए इसलिए वो सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया राज के तीन चार बजे जब सारंगी वाले ने गाना बचाना बन कर दिया जब जोगों ने सारंगी वाले से कहा महाराज आपकी सारंगी पहुत ही मिथी है हमें बड़ा ही आदर्वारा आपके किसी ने दो सार्थी मेरी ठेही है ये बाते सुनकर भोला मन ही मन पोचने लगा इन लोगों को सारंगी बहुत ही मीथी लगी पर मेरा मूँ तो मीथा हुआ ही नहीं ये सब सा जूड़ गोले हैं जब ज्यादा होने के कारण लोग घर नहीं गए वहीं सो गए जब लोग मीन में खराटे ले रहे थे तब भोला चुपके से उठकर सारंगी को उठा ली और उपर का खोल इटार के दूसे जीट से चाटा जब जो करना है पर इन लोगों को अच्छा लगा है सबेरा होने पर जब सारंगी अमनी जबा नहीं मिली कब सब लोग दुखी होकर कहने लगे जीटी सारंगी जी इतना अननता रहा था बता नहीं को ले जा बोला इस जूट बात को ना सुन सका और जुसे से बोला क्या ठाक मिठी थी मैंने तो उच्छा अच्छी ज़रा जहना था उसमें तो उपक में खाशी नहीं था तो लोग जूट बोल दे हो और बाबा जी की खुटाबा तर्दर रहते हो लोगों ने पूछा कब सारंगी है कहाँ? काम के बाहर पड़ी है काम के बाहर तो ने बाहर भट उच्छा झाल